Very warm good morning everyone. How are you? I am Ruchi Gupta, your EVS teacher. बच्चा हम लोग अपना लेसन कंप्लीट कर चुके हैं। Which lesson we will completed? कौन सा लेसन हमने कंप्लीट किया था? Lesson 6। और व्हाट्स देयर नेम? उसका नेम क्या था? कम्युनिटी ईटिंग। हमने इसके question answer, fill ups, answer the following और कंप्लीट द ये फ्लो चार्ट था अपना, करेक्ट सेंटेंसेस था, ये सब हम कंप्लीट कर चुके हैं ऑलरेडी। ठीक है, अब जो हमें करना है वो हमें करना है lesson 7। Which lesson? Lesson 7। Lesson 7 is beaks and claws. What's the name of lesson 7? The name of lesson 7 is beaks and claws. Beaks, ये बीक्स का मीन्स क्या होता है? टू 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 टू। देखिए ऐसे चोंच हिलती है चिड़िया की, ऐसे करके, ऐसे ऐसे। हम्म, तो ये होती है बीक। इट मीन्स चिड़िया की चोंच। इट मीन्स ये, ये बीक होती हैं। दिख रहा है बच्चा? हाँ हाँ, क्लियर। क्लॉज, अब ये क्लॉज क्या होते हैं? क्लॉज होते हैं पंजे। क्लॉज क्या होते हैं बेटा? पंजे। आपने देखा है बर्ड या कोई एनिमल जैसे ऐसे पकड़ता है, मेनली बर्ड के ही होते हैं बिकॉज बर्ड के पंजे होते हैं। तो जो क्लॉज होते हैं उनसे क्या करता है वो पकड़ते हैं। अब हम रीड करेंगे बीक्स के बारे में। देखिए बेटा, beaks, all birds have beaks. हाँ, सभी चिड़ियाओं की बीक होती है। That help them to obtain their food. वो क्या हेल्प करती हैं? अपना फूड ऑब्टेन करने के लिए। Clear? Beaks are also used for defence. What is the mean of defence? The mean of defence is रक्षा। क्या? रक्षा। जो बीक है वो हमारे, वो चिड़िया की क्या भी यूज आती है? फूड कलेक्ट करती है वो, उससे वो डिफेंस भी करती है, रक्षा भी करती है, and together material for the nest. देखा है आपने बर्ड क्या करती है? चुन चुन की चुन चुन के एक एक सीकों को ला ला के अपना घोंसला तैयार करती है, नेस्ट को प्रिपेयर करती है। तो बर्ड क्या क्या यूज करती है अपनी बीक से? अपनी बीक से बर्ड क्या क्या यूज करती है? व्हाट्स द यूज? इधर देखो बेटा, obtain their food, defence and material for the nest. Clear? वो खाना ब-, लाती है अपने लिए, अपनी बीक में भर के लाती है ना, चोंच में भर भर के लाती है, दाना दाना चुक चुक के लाके इकट्ठा करती है अपनी फैमिली के लिए, खुद के लिए।
तो वो खाना फ़ूड ऑब्टेन करती है, डिफेंस करती है, रक्षा करती है और मटेरियल इकट्ठा करती है, सामान इकट्ठा करती है किसके लिए? नेस्ट के लिए। Clear? Everybody clear? Any problem? No ना? गुड। वापस रीड कर लेंगे, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आप मैम ने जो रीड करवाया उसको रीड ज़रूर करिएगा बेटा। आगे देखते हैं हम, the table given below tells you about the different types of beaks and their uses. एक टेबल दी हुई है, हुँ? ये टेबल दी हुई है जहाँ हमें डिफरेंट टाइप ऑफ बीक्स, मतलब अलग अलग तरह के बीक्स के बारे में एंड their uses और उनके यूज करने के बारे में बताएँगे। क्लियर? मैम ने आपको पहले हमने एक लीव्स का चैप्टर रीड किया था, उसमें बताया था लीव्स होती हैं, सबका सेम वर्किंग प्रोसीजर्स वगैरह होते हैं, but different different size and shapes के होते हैं। मैन के भी different different size and shapes होती हैं मैन की भी। तो इसी तरीके से जो बीक्स होती हैं उनकी भी different different size and shapes होते हैं। ये है देखो बेटा, ये जो बीक है, ये बीक किस शेप में है? हुक्ड। किस शेप में है? हुक्ड। टाइप ऑफ यूज, अब ये क्या यूज करती हैं, किस तरह की और क्या यूज आते हैं? स्ट्रॉन्ग होती है, शार्प होती है, हुक्ड बीक होती है। Bites and tear, bites means टुकड़े एंड टीयर मीन्स चीरना, मतलब किसी चीज़ को, जैसे कोई डेड एनिमल है उसको अपनी चोंच से चीरना, या और कोई ऐसी चीज़ है जिसको हमें फाड़ के चीर के लेना है। The prey into small pieces, उनको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ने के लिए। अब ये किस किस की होती हैं ऐसी ऐसी बीक, हुक्ड बीक किस किस की होती हैं? आउल, ईगल्स, वल्चर्स, हॉक्स। हमने पहले वाले लेसन भी रीड भी किया था कि वल्चर, ईगल, हॉक्स, आउल ये लोग क्या करते हैं? डेड एनिमल्स को भी खाते हैं। रीड किया था बच्चा हमने ये, है ना? तो डेड एनिमल्स के लिए वो टीयर करती हैं और जब वो प्लांट्स वगैरह किस तरह की कोई चीज़ खाती हैं तो उनके बाइट करती हैं, छोटे छोटे टुकड़े करती हैं। Next is spear shaped. Second beak हम किस बारे में रीड कर रहे हैं? स्पेयर शेप्ड। ये जो शेप होती है ये होती है long, sharp and pointed beak. Long, sharp and pointed beak help to spear fish. क्या हेल्प करती है? फिश को स्पीयर करने में। ये किस किस की होती है? किंगफिशर एंड हेरॉन्स। ये हमने रीड भी किया था पहले वाले चैप्टर में, चैप्टर है ना। देन है स्टेनर। इनकी जो बीक होती है वो होती है स्ट्रॉन्ग एंड फ्लैट बीक। कैसी होती है? स्ट्रॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग, मजबूत और फ्लैट, बिल्कुल plain, with strainers all along the edges, also allows water and mud to go out through it. क्या करती हैं इनकी जो स्ट्रॉन्ग और फ्लैट बीट होती हैं वो पानी और मिट्टी में से भी अपना खाना निकाल लेते हैं, जैसे डक एंड स्वैम। अब है चेजल से शेप्ड, ये होती हैं long and slender beak. Tapering at the tip helps to make holes and catch insect in the tree trunks. ये जो पेड़ के अंदर इंसेक्ट्स होते हैं उनको वहाँ से निकाल निकाल के खा लेती हैं। इनकी लॉन्ग और स्लेंडर शेप होती है बीक की, वो किसकी होती है? वुड पिचर की। क्लियर बेटा, आ रहा है आपको समझ में? तो आपको ये पता होना चाहिए। आज जो हमारा वर्क होगा वो भी बताती हूँ। पहले हम ये थ्री और रीड कर लेते हैं। ट्वेजर शेप्ड होती है, long and thin beak, help to pull out insect from holes in the ground. ये होती है होप्स ऑफ रेबल्स की। क्रैकर, क्रैकर जो होती है वो होती है short, thick and conical beak, helps to break and crush seed. ये किस किस की होती है? Sparrow and peacock. Next is probed. ये होती है बेटा long and slender straw like beak, helps to suck nectar from flower. क्या करते हैं? सक करते हैं। सक मीन्स चूसना। ये चूसते हैं फ्लावर्स में से नेक्टर, रस उसका। ये कौन सी बर्ड होती हैं? हुमिंग बर्ड्स। क्लियर बेटा? अब आपको क्या करना है, एनी, एनी फोर, ये सेवन है टोटल, एनी फोर बीक्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। लर्न करेंगे आप थोड़ा थोड़ा, है ना। तो फोर बीक्स के बारे में, जैसे हुक्ड, स्पेयर शेप्ड, स्टेनर और चेसल शेप्ड, ये किस किस टाइप की होती हैं। सबसे पहले आप डेट मेंशन करेंगे, then you write here class work, next line you write lesson seven, then you write beaks and claws, then you write beak, type of use, then birds, beak, type of use, birds. Clear? Then you write hooked, strong shape and hooked beak bites and tears the prey into small pieces. फिर बर्ड्स के नीचे लिखेंगे owls, eagles, vultures, hawks. Clear? Thank you बेटा, हैव अ नाइस डे। ये आपका होमवर्क है। Bye bye.